Hello everyone, welcome back to my series classes. स्वागत है आपका अपने चैनल my series classes पे। देखिए, आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है कि हमारी जो बीमारियाँ होती हैं, जैसे हमारे Nutrients की कमी की वजह से हमारे शरीर में कुछ बीमारियाँ होती हैं, हमारे बॉडी पार्ट्स में कुछ बीमारियाँ होती हैं, और वो उनमें से हर बार एक या दो नंबर के कुछ चीज़ें पूछी जाती है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में। सो, हमारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो, बिना किसी देरी करते हुए हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें हम क्या करेंगे, देखिए बीमारी कौन सी होती है, किसकी वजह से होती है और उसको कैसे दूर किया जा सकता है। मीन्स उसके सोर्सेस जो खा के जो ईडेबल होते हैं, जो ईटेबल होते हैं, वो करके उन बीमारियों से बचा जा सकता है। ठीक है, वो हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। और देखिए ये वीडियो आपके लिए सिर्फ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। तो पहले हम बात कर लेते हैं Nutrients की कि Nutrients क्या होते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Nutrients होते क्या हैं। देखिए अगर डेफिनेशन देखें Nutrients की, a nutrient is an any substance that is observed and either provides you with energy और इनेबल्स ग्रोथ। कुछ ऐसा सब्सटेंस जो आपको या तो एनर्जी प्रोवाइड करे या फिर आपकी ग्रोथ को इनेबल करे, ठीक है, जो आपकी रिपेयर करे, जो प्रॉपर आपकी बॉडी को प्रॉपर फंक्शन करने के लिए सहायता करे, उसकी मदद करे प्रॉपर फंक्शन करने में। देखिए बात करें बेसिकली सेवन मेन Nutrients बोले जाते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं वो? Carbohydrates, protein, fats, vitamins, minerals, fibres and water. Repeat कर देता हूँ, एक बार दोबारा सुन लीजिए। Carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, fibre and water, ठीक है। ये क्या है? ये सेवन मेन विटामिन होते हैं जो कि हमें डेली चाहिए होते हैं, हमारी बॉडी को डेली लाइफ में चाहिए होते हैं डेली, ठीक है। और ये हमें कंज्यूम करने चाहिए क्योंकि हमारी बॉडी को कुछ बीमारियों से ये vitamins, ये फैट्स, ये प्रोटीन्स, ये मिनरल्स, ये फाइबर, ये वाटर बचाते हैं, ठीक है। सो देखिए डेफिशिएंसीज का क्या मतलब है? Sources of Nutrients and deficiency disease. Deficiency disease मतलब इनकी कमी से जो कम वो होती हैं, बीमारियां होती हैं, ठीक है। सो बात करते हैं हम डिटेल में, आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे? बेसिकली हम स्टार्ट करेंगे विटामिन ई से, ए से, ठीक है। देखिए हम करेंगे क्या, सबसे पहले हम पढ़ेंगे Nutrients, फिर उसके बाद क्या पढ़ेंगे? कॉन्स्टिट्यूएंट। कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होगा? कॉन्स्टिट्यूएंट का मतलब होता है कि या तो उसका scientific name, ठीक है, या फिर वो किससे लिंक्ड होते हैं, किससे जुड़े हुए होते हैं, क्या पाया जाता है उनमें, ठीक है। सो scientific name ही होता है बेसिकली मेन तो। Deficiency disease का मतलब होता है उससे कौन सी बीमारियां होती हैं, और लास्ट में है सोर्सेस वाला कॉलम, जिससे जैसे कि जैसे मैं आपको एक समझाता हूँ पहले, जैसे विटामिन ए है, ठीक है, विटामिन ए है तो इसमें बताया गया है कि विटामिन ए में retinol, retinoic acid, beta carotene, ये इनसे क्या होता है, ये कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, ठीक है।
आप बोल सक ये भी बोल सकते हो विटामिन ए का साइंटिफिक नेम रेटिनॉल है, ठीक है। सो, ये पूरी टेबल ऐसे ही है, तो पहला आप ढंग से समझिए, उसके बाद आप समझ जाएंगे, ठीक है। सो देखिए विटामिन ए की बात कर रहे हैं हम, ये कॉन्स्टिट्यूएंट किससे होता है? रेटिनॉल से, और रेटिनॉल को ही रेटिनोइक एसिड बेटा कॉर्टन भी है, ठीक है। इससे कौन कौन सी बीमारी होती है तो आपसे पूछ लिया जाता है, आपसे डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है नाइट ब्लाइंडनेस कौन से विटामिन की कमी से होती है, तो बता दिया जाता है कि विटामिन ए से होता है, ठीक है। ऐसे तो इससे विटामिन ए से कौन कौन सी बीमारियाँ होती हैं? Night blindness, healing epithelial cells, normal development of teeth and bones, ठीक है। अगर बात करें विटामिन ए की कमी रहेगी तो हमारे डेवलपमेंट ऑफ टीथ और बोन्स में भी दिक्कत आएगी, ठीक है, और नाइट ब्लाइंडनेस भी हो सकती है, ठीक है। अच्छा, अगर बात करें आपसे कोई बोले कि विटामिन do vitamin A किससे मिलता है हमें, तो कैरेट से मिलता है, पपैया से मिलता है जिसे आप पपीता बोलते हो, मिल्क से मिलता है, चीज़ से मिलता है, fish, liver oil, green vegetables. तो किस किस से मिलता है? गाजर, पपीता, दूध, पनीर, मछली, लीवर ऑयल और जो हरी सब्जियां होती हैं, ठीक है। ये विटामिन ए के सोर्सेस हैं, ठीक है। ऐसे ही हम बात करेंगे अगले को, अगले विटामिन की। देखिए फिर नेक्स्ट आता है vitamin B one. B one क्या होता है? थायमाइन होता है, थायमाइन। बी वन को क्या बोलते हैं? थायमाइन, ठीक है। और इससे कौन सी बीमारी होती है? बेरी बेरी। देखिए B as in beri beri, याद रख लेना, B one beri beri, B one beri beri. Vitamin B one से कौन सी होती है? बेरी बेरी, ठीक है। अगर बात करें कि इसको कैसे दूर किया जा सकता है तो ब्रेवर्स ईस्ट, होल ग्रेन, चने जिसे ओट मील, ठीक है, peanuts, dried soybeans, sunflower seeds. देखिए जो सोर्सेज हैं वो आपको पूरे याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक रफ आइडिया होना चाहिए आपको, ठीक है। सो, तो आपको विटामिन बी वन किस किस से मिलता है? सनफ्लावर सीड से, सोयाबीन से, पीनट से, ठीक है, इन सब से। तो आपको पता होना चाहिए सारी चीज़ें। बी टू पे चलते हैं, विटामिन बी टू। देखिए बी टू को क्या बोलते हैं? रिबोफ्लेविन, रिबोफ्लेविन, ठीक है। और इसकी डेफिशिएंसी कॉजेज कौन सा आता है? अरबीफ्लोवोनेसिस। ये इतना नहीं पूछा जाता, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा उसको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको, बी वन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बी टू का आप साइंटिफिक नेम याद कर लो, एक तो रिबोफ्लेविन, ठीक है। सोर्सेज देखिए बीफ, लीवर, ठीक है, लैम्ब, मिल्क, मशरूम, ये सब चीज़ें, ऑलमंड्स, ठीक है। बात करते हैं बी थ्री की, तो बी थ्री होता है नाइसिन और निकोटिनिक एसिड, ठीक है, जिसे आप बोल सकते हो पेलेग्रा, ठीक है। डेफिशिएंसी क्या होती है? पेलेग्रा, ठीक है। इस ये दूर कैसे किया जा सकता है? Tuna, chicken, turkey, mushroom, bacon, broccoli, veal, इन सबसे दूर किया जा सकता है।
देखिए, आपके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि बीमारी कौन सी होती है और किसकी वजह से होती है। इनका scientific name इतना इंपॉर्टेंट नहीं है और कुछ का इंपॉर्टेंट होगा scientific name, ठीक है, जैसे विटामिन ए का बहुत इंपॉर्टेंट है और कुछ का नहीं होगा, ठीक है। और सोर्सेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सोर्सेज नहीं पूछे जाएंगे आपसे। बस ऐसे हो सकता है कि जैसे आपको एग्जांपल दे दिया जाए कैरेट, पपैया, मिल्क, और आपको बोलते हैं होल ग्रेन, तो इसमें से विटामिन बी वन किस में पाया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि होल ग्रेन में विटामिन बी वन पाया जाता है, ठीक है। ऐसे आइए विटामिन बी फाइव की बात करते हैं, जिसे हम बोलते हैं पेंटोथेनिक एसिड। क्या बोलते हैं? पेंटोथेनिक एसिड, जो कि Deficiency disease कौन सी होती है इससे? पैरेस्थीसिया होती है, एक्ने होती है, ठीक है। और इसको दूर कैसे किया जा सकता है, इसके सोर्सेज क्या हैं? Chicken liver, sunflower seeds, salmon, avocados, corn, broccoli, mushroom, इन सबसे इसको दूर किया जा सकता है, विटामिन बी फाइव, ठीक है। आइए बी सिक्स पे चलते हैं। देखिए बी सिक्स है और ये कॉन्स्टिट्यूएंट होता है पायरिडॉक्साइन, पेरिडॉक्सल और पेरिडॉक्सेमाइन। देखिए इतने ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाएगा वैसे, बस आपको पता होना चाहिए। और इससे Disease कौन सी होती है? Dandruff, like eruptions, pink eye हो जाती है, एपिलेप्सी हो जाती है। दूर कैसे किया जा सकता है? Potatoes, other starchy vegetables, fruits, ठीक है, इन सबसे। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है, बी सेवन इंपॉर्टेंट है, जिसका साइंटिफिक और नेम और कॉन्स्टिट्यूएंट किससे है? बायोटिन से, ठीक है। ये किसमें इसकी Deficiency प्रॉब्लम क्या होती है? ग्रोथ, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हो जाता है, ठीक है। इसको दूर कैसे किया जा सकता है? रॉ एग योक खा के, liver, peanut, yeast, whole wheat bread, ठीक है, इन सबसे, चीज़ से, इन सबसे इसको दूर किया जा सकता है। अगर यहीं पे हम बात करें विटामिन बी नाइन की, जिसको फॉलिक एसिड भी बोला जाता है, ठीक है, और इसको मैक्रोसाइटिक एनीमिया, जो एनीमिया होता है, और बर्थ डिफेक्ट्स, जो बर्थ डिफेक्ट होते हैं, मतलब जैसे जन्म के साथ कई लोगों में कुछ प्रॉब्लम आती है, वो सब इसकी वजह से होता है। किसकी? विटामिन बी नाइन की। तो आपको डार्क, आप रफली एक आइडिया लगा सकते हो ना कि जो प्रेग्नेंट होती हैं, उन जो लेडीज़ प्रेग्नेंट होती हैं उनके लिए ये चीज़ें ज़रूरी होंगी। कौन कौन सी? Like dark leafy green like spinach, ठीक है, ब्रोकली, ठीक है, और citrus fruits, beans, peas, lentils, ठीक है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी आ, इस सबको बर्थ डिफेक्ट्स को और इन सबको दूर करने के लिए, ठीक है। तो vitamin B nine folic acid, got it. Vitamin B twelve बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आइए बात करते हैं इसके बारे में। देखिए इसमें बहुत ज़्यादा वेरियस को इसमें लिखा हुआ है वेरियस कोबालामिन्स होती है इसमें, ठीक है। और अगर बात करें इससे बीमारी तो देखिए एनीमिया, ठीक है, मेमोरी लॉस, ठीक है, पर्नीशियस एनीमिया, मानिया, साइकोसिस, पैरालिसिस, ये सब किससे होता है? विटामिन बी ट्वेल्व से। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और सी फूड हो गया, बीफ हो गया, चिकन हो गया, एग हो गया, वो इसके क्या है? रिसोर्सेज हैं, ठीक है।
अब बात करिए, ये हमने विटामिन की बी की बात करी, तो हमने विटामिन बी ट्वेल्व भी करा, बी नाइन भी करा, बी सेवन भी करा, ऊपर भी करे हमने, ठीक है। अब चलते हैं हमारे विटामिन सी पे। देखिए विटामिन सी क्या होता है बेसिकली, विटामिन सी को आप बोल सकते हो एस्कॉर्बिक एसिड भी, ठीक है। क्या बोल सकते हो? एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। इससे बीमारी कौन सी होती है? तो विटामिन सी से होती है स्कर्वी। कौन सी? विटामिन सी से स्कर्वी। विटामिन बी वन से कौन सी थी? बेरी बेरी, ठीक है। विटामिन ए से कौन सी थी? नाइट ब्लाइंडनेस हो गई, ठीक है। और विटामिन सी से कौन सी है? स्कर्वी। तो आपको साथ साथ याद करना है इनको, ठीक है। विटामिन सी से स्कर्वी है, कैसे दूर किया जा सकता है? विटामिन सी मिलता किस किस में है? देखिए आंवला में, गवावा में, चिलीज़ में, कीवी में, broccoli, orange, papaya, lemon etcetera, इन सब में मिलता है ये, ठीक है। दोबारा सुन लीजिए, विटामिन सी जिसको आप एस्कॉर्बिक एसिड भी बोल सकते हो, ठीक है। उससे बीमारी कौन सी होती है? स्कर्वी होती है। ये मिलता कहाँ है? आंवला, गवावा, मिर्च जो होती है, चिलीज़, कीवी, ब्रोकली, इन सब में, ठीक है, ऑरेंज, पपैया, लेमन एटसेट्रा। आइए चलते हैं विटामिन डी पे। देखिए विटामिन डी आपको बहुत ही सिंपल है, विटामिन डी आपको मिलता है सनलाइट से, बहुत ही ज़्यादा मिलता है सनलाइट से, ठीक है। देखिए बात करते हैं इसका साइंटिफिक नेम की। इसको कैल्सीफेरॉल डी टू एंड कॉलेस कोलेकैल्सिफेरॉल बोलते हैं। इससे बीमारी कौन सी होती है? रिकेट्स होती है, ठीक है। ओस्टेमेलेसिया होती है, needed for absorption of calcium from small intestines, ठीक है, और कैल्सिफिकेशन ऑफ द स्केलेटन, ठीक है। सो ये मेन तो रिकेट्स होती है, ज़्यादा तो इंपॉर्टेंट विटामिन डी से रिकेट्स याद रखना, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रिकेट्स ही पूछा जाता है बेसिकली, ये हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बेसिकली रिकेट्स ही पूछा जाता है। अच्छा, बात करें सोर्सेज के, विटामिन डी के सोर्सेज क्या हैं, तो सनलाइट है, मशरूम्स है, ठीक है, अल्फा अल्फा है, fish, liver oil, cooked egg yolk, ठीक है। आइए बात करते हैं विटामिन ई के बारे में। देखिए टोकोफेरोल्स एंड टोकोट्रिएंट से कॉन्स्टिट्यूएंट है, ठीक है। इससे बीमारी कौन सी होती है? रेड ब्लड सेल डिस्ट्रक्शन हो जाते हैं, हमारे जो आरबीसी होते हैं वो डिस्ट्रक्ट हो जाते हैं, ठीक है, ख़त्म हो जाते हैं। एटेक्सिया, ठीक है, रेटिनोपैथी, पेरिफेरल न्यूरोपैथी और रिप्रोडक्टिव फेलियर, ठीक है। सो रिप्रोडक्टिव फेलियर ये पूछा जाता है कि बेसिकली क्वेश्चन आता है कि जो वुमेन्स मदर नहीं बन पाती वो कौन से विटामिन की कमी से, तो विटामिन ई होता है, ठीक है, ये पूछा जाता है। जो रिप्रोडक्टिव फेलियर होता है वो इसी से होता है, विटामिन ई की वजह से, ठीक है।
अच्छा, इसके सोर्सेज की बात करें तो वीट, वीट जर्म ऑयल, ठीक है, canola oil, sunflower oil, almond oil, hazelnuts, peanuts, ठीक है। आइए बात करते हैं बाकी एसेंशियल फैटी एसिड्स की। कुछ ऐसे फैटी एसिड्स भी हैं, ठीक है, एसेंशियल जो कि ज़रूरी होते हैं दिन में हमें लेना। कौन कौन से होते हैं? Omega three alpha linolenic acid, omega three को ही बोलते हैं alpha linolenic acid. Omega six, अब ऐसे याद रख लेना इसको, एसेंशियल फैटी एसिड्स में ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स, ठीक है। अच्छा, ये नहीं लेंगे तो इनसे बीमारी क्या हो सकती है? सेवरल बॉडीली होता है, process afflicted skin elements, skin problem होती हैं, ठीक है। तो ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स याद रखना। ओमेगा सिक्स और ओमेगा थ्री किससे मिलता है हमें? फिश ऑयल से मिल सकता है, फ्लैक्स सीड ऑयल से मिल सकता है, हेम्प ऑयल से मिल सकता है, ओलाइव ऑयल से मिल सकता है, पंपकिन सीड से मिल सकता है, ठीक है, और जो पत्तीदार वेजिटेबल्स होती है उनसे मिल सकता है। आइए बात करते हैं हम विटामिन के के बारे में। विटामिन के बेसिकली क्या काम करता है? देखिए, विटामिन ई कॉन्स्टिट्यूएंट होता है फिलोक्विनोन के, किससे? फिलोक्विनोन से। देखिए, जो lack of clotting of blood, आपने देखा होगा कईयों का खून बहता ही रहता है और कईयों का खून बहता नहीं है, रुक जाता है, जल्दी जम जाता है, तो वो इसी से होता है, विटामिन के की कमी से, ठीक है। जिनका बहता रहता है, जो क्लोटिंग में कमी होती है, ठीक है, वो इसी वजह से होती है, ठीक है। लैक ऑफ टिश्यू रिन्यूअल, जो टिश्यूज़ होते हैं उनको बहुत ही कम रिन्यू होते हैं ऐसे विटामिन के की कमी से, ठीक है। मिलता कहाँ से है vitamin K? Green leafy vegetable से मिलता है, ठीक है। बात करें आयरन की, तो आयरन से बीमार, आयरन अगर नहीं होगा हमारी बॉडी में तो एनीमिया होता है, एरिथेमिया होता है। अच्छा, मिलता किससे आयरन? आयरन मिलता है रेड मीट से, सी फूड से, एग योक से, bananas, apple, green vegetables, broccoli, beans, pumpkin seeds, इन सबसे, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब हम बात करते हैं, हमारे vitamins कंप्लीट हो गए हैं तो बात कर लेते हैं हमारे आ, कुछ मिनरल्स की। देखिए, पोटेशियम से कौन सी बीमारी होती है? पोटेशियम की कमी से, पोटेशियम से नहीं, पोटेशियम की कमी होने से हमारे शरीर में कौन सी बीमारी हो सकती है? हाई ब्लड प्रेशर, ठीक है, arrhythmia, muscle weakness, myalgia, muscles cramps. Muscles cramp आप ये समझते हो ना, जब जिम विम मारते हैं तो हो जाता है, ये वर्कआउट टाइम होता है मसल क्रैम्प्स, ठीक है। कॉन्स्टिपेशन, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, पैरालाइसिस, ये सब किसकी कमी से होता है? पोटेशियम की कमी से। मिलता कहाँ से है? सोर्सेज क्या है इसके? मीट हो गया, मिल्क हो गया, फ्रूट हो गया, वेजिटेबल हो गया, होल ग्रेन हो गया, ठीक है। देखिए, मिल्क तो हर जगह होगा, ठीक है। बात कर लेते हैं कैल्शियम की, तो कैल्शियम की कमी से कौन सी बीमारी होती है? ऑस्टियोपोरोसिस हो गई, हाइपोकैल्सीमिया हो गया, ओस्टेपेनिया हो गया। देखिए, बहुत ही हाई लेवल का भी है, थोड़ा इसमें टफ भी है, तो इतना ही वो नहीं आएगा, बट आपको पता होना चाहिए, आपके आ भी सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं आएगा, ठीक है। कुछ पता नहीं है एसएससी का, कुछ पता नहीं है एनटीपीसी का, कुछ पता नहीं है किसी भी बोर्ड का, ठीक है।
बात करें कैल्शियम की, तो कैल्शियम हमें कहाँ से मिलता है? मिल्क से, मिल्क प्रोडक्ट से, एग से, वीट ग्रास से, ठीक है। आइए बात करते हैं मैग्नीशियम की। देखिए बेसिकली मैग्नीशियम से कमी से होने वाले रोग हैं, आप सिंपल ले सकते हो, हार्ट अटैक देख सकते हो, जो हार्ट अटैक आता है वो मैग्नीशियम की कमी से आता है, ठीक है। और डेट्रियोरेशन ऑफ मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म हमारे जो पाचन तंत्र होता है उसमें प्रॉब्लम आना, वो मैग्नीशियम की कमी से आता है, ठीक है। और इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है। ये अच्छा बात करते हैं ये इसके सोर्सेज क्या हैं, तो इसके सोर्सेज हैं nuts and seeds, green vegetables, dark chocolate, whole grains, ठीक है। बात करें सोडियम की, तो देखिए सोडियम से बेसिकली मेन होता है हेडेक होता है आपका, ठीक है, और कोमा, जिसमें कोमा में चले जाते हैं लोग, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइटिक इम्बैलेंस होता है, ठीक है। ये सब किसकी वजह से होता है? नोसिया, ठीक है, और कॉग्निटिव इम्पेयरेंट, ये किससे होता है? ये सोडियम की कमी से होता है, ठीक है। और सोडियम मिलता कहाँ से है? साल्ट से मिलता है, नमक से, फिश से, मीट से, वेजिटेबल से, ठीक है। बात करते हैं क्लोरीन की। क्लोरीन से अल्कलोसिस मिलता कहाँ से? साल्ट, मिल्क, मीट्स और वेजिटेबल्स। फॉस्फोरस की बात करें तो जो चिल्ड्रंस होते हैं उनमें रिकेट्स की बीमारी, ठीक है, और अडल्ट्स में ओस्टोमैलेशिया, ठीक है, और हाइफोस्पेथेमिया, ये किससे होते हैं? फॉस्फोरस की कमी से। दूर कौन करता है? Meat, fish, poultry, eggs, milk, bananas, ये सब। आयोडीन से तो आपको पता ही है, मैं हमारा मेटाबॉलिज्म में प्रॉब्लम होती है, सेलुलर फंक्शन में प्रॉब्लम होती है, गोइट्रे में और क्रेटिनिज्म में, ठीक है। और सी फूड से मिलता है, ग्रीन वेजिटेबल से मिलता है, रॉ मिल्क से मिलता है, एग से, एटसेट्रा, इन सबसे मिलता है। यही बात करें हम प्रोटीन की, तो प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग है क्वासियोरकर, क्वासी क्वासियोरकोर, ठीक है, meat, sea food, eggs, pulses, legumes, milk, milk product etcetera, इनसे मिलता है हमें प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन एनर्जी की बात करें तो प्रोटीन एनर्जी की कमी से होता है मारसमस, ठीक है, grains, pulses, legumes, meats, milk, इन सबसे ये दूर किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। सो, यही ख़त्म होती है और ये वीडियो, और इस वीडियो में मैंने कोशिश करी है कि आपको पता होना चाहिए। फिर से एक बार रिवाइज़ कराता हूँ मैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। विटामिन ए की कमी से होता है नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है। बात करें विटामिन बी वन से तो बेरी बेरी, ठीक है। विटामिन बी वन को आप विटामिन बी भी बोल सकते हो सिंपल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व से होता है एनीमिया हो गया, मेमोरी लॉस हो गया, ठीक है। विटामिन सी से स्कर्वी, जिसको आप एस्कॉर्बिक एसिड भी बोलते हो। विटामिन डी रिकेट्स होती हैं जो कि सनलाइट से मिलता है हमें, ठीक है। बात करें विटामिन ई की तो रेड ब्लड सेल को डिस्ट्रक्ट कर देता है, एटेक्सिया को डिस्ट्रक्ट कर देता है, और रेटिनोपैथी, पेरिफेरल और रिप्रोडक्टिव फेल्योर विटामिन ई की वजह से होता है ये।
यहीं अगर बात करें विटामिन के की तो lack of clotting of blood, blood का बहाव। ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स की बात करें तो ये हमारे स्किन की देखती है और सेवरल बॉडीली प्रोसेस एफ्लिक्टेड करती है, बॉडी को प्रोसेस को अफ्लिक्टेड करती है, ठीक है। आयरन की कमी से आपको पता है एनीमिया होता है।